So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nifty bank nifty के ऊपर। नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए हमारे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या रहेगा, आगे आने वाले सेशंस में मार्केट का क्या मूवमेंट हो सकता है। जैसे कि अभी एक्सपायरी के दिन ही मार्केट खुलेगा, कल छुट्टी है तो डायरेक्टली एक्सपायरी व्यू क्या रहेगा, एक्सपायरी कहाँ पे हो सकती है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं और इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे nifty bank nifty के ऊपर वीडियो रेगुलरली अपलोड करती हूँ। साथ ही आपको मेरे चैनल के ऊपर शेयर मार्केट के रिलेटेड सारे वीडियोज़ मिलते रहेंगे, एजुकेशनल वीडियोज़ मिलते रहेंगे। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो nifty के साथ। तो nifty की आज की क्लोजिंग आई है 15,632 के पास। तो देखिए, कल के वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि nifty यहाँ से हमें एक करेक्शन दिखा सकता है 640 के जोन में, और अगर डाउन साइड के लिए 640 भी ब्रेक कर देता है तो यहाँ से 550 और 500 तक का करेक्शन हम लोग nifty के अंदर देख सकते हैं। तो आज देखिए, nifty ने डेली चार्ट के ऊपर एक बेरिश कैंडल थर्ड डे पे भी फॉर्म की है। और आज मार्केट के अंदर क्या हुआ तो देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल nifty ने आज ओपनिंग की थी 15,703 के पास। वहां से nifty ने हाई किया था 15,728 का, लेकिन 700 के ऊपर टिक ही नहीं पाया nifty, और वहां से nifty हमें 582 तक गिरता हुआ दिखाई दिया था। और डेज लो से हमें एक बाइंग आती हुई दिखाई दी और nifty ने फिर से एक बारी ट्राई किया अपसाइड के लिए जाने के लिए, 680 के अबाव जाने के लिए, लेकिन नहीं हो पाया। और अभी फिलहाल क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 15,632 के पास बंद हुआ है, यानी कि हमारा जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट था 640 का लेवल, आज उस सपोर्ट के नीचे nifty बंद हुआ है। तो क्लोजिंग बेसिस के ऊपर nifty ने 640 के नीचे की क्लोजिंग दी है। तो यहाँ से डाउन साइड के लिए 500 और 550 का टारगेट खुल जाता है। तो नेक्स्ट सेशन में एक्सपायरी है, वोलेटिलिटी हाई रहेगी, तो यहाँ पे हमें थोड़ा केयरफुली ट्रेड करना होगा। अगर आप देख रहे हो मार्केट ने फ्लैट ओपनिंग की है और 640 के नीचे nifty स्टेबल हो रहा है, तो यहाँ से nifty फिर से 580 550 के जोन में जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो फर्स्ट जो लेवल है वॉच आउट का वो है 550 का। यहाँ से nifty एक बार ही ट्राई कर सकता है अपसाइड के लिए जाने के लिए, अदरवाइज 550 ब्रेक करके 500 के तरफ nifty अपना नेक्स्ट मूवमेंट दिखाएगा। दूसरी सिचुएशन यहाँ पे ये बन सकती है 640 के अबाव nifty अगर स्टेबल हो जाता है तो यहाँ से nifty हमें फिर से 700 के ऊपर स्टेबल होने के लिए ट्राई करता हुआ दिखाई दे सकता है, फिर से एक बारी 700 का लेवल पार करता हुआ दिखाई दे सकता है। लेकिन 700 और 750 के जोन में एक इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस है जो इजीली पार होना अभी फिलहाल नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वोलेटिलिटी हाई रहेगी और एक्सपायरी भी है। तो यहाँ पे आपको ये दोनों लेवल्स जो है वो ध्यान में रखने हैं। अगर 640 के अबाव स्टेबल होता है तो 700 के पार जाएगा, वहां से हमें एक गिरावट देखने को मिल सकती है 700 750 के जोन से। नेक्स्ट जो है वो 640 के अगर डाउन साइड के लिए नीचे जाता है और स्टेबल हो जाता है वहां पे, तो यहाँ से nifty हमें 550 और 580 के जोन में फिर से बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। तो मैंने मेंबर्स के लिए जो प्लैटिनम मेंबर्स हैं उनको मैंने कल व्हाट्सएप में दिया था कि अगर nifty 700 से नीचे स्टेबल हो जाता है तो आपको सेलिंग के लिए जाना है और 760 से ऊपर अगर स्टेबल होता है तो आपको अपसाइड के लिए जाना है। तो I hope कि आप सबने प्रॉफिट बुक कर लिया होगा। 700 से नीचे अभी nifty ने बहुत ही अच्छा मूवमेंट दिया है और अपना प्रॉफिट यहाँ पे बुक कर लो। ज़्यादा के लिए जाओगे तो जो मिल रहा है वो भी नहीं मिलेगा। तो अभी nifty के लिए हमने ऑप्शन चेन डेटा तो देख लिया है, चलते हैं अभी चार्ट के ऊपर nifty 50 के। सो अभी मेरे सामने nifty का ऑप्शन चेन डेटा है। तो कॉल साइड में अगर देखें सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है 15,800 के लेवल के ऊपर, वही सेकंड हाईएस्ट बना हुआ है 15,700 के लेवल के ऊपर। वही आज सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग कहाँ पे हुई है, तो आज हाईएस्ट कॉल राइटिंग हमें देखने को मिली है 15,700 के लेवल के ऊपर। तो देखिए इस वजह से nifty आज हमें अपसाइड के लिए स्टेबल नहीं होता हुआ दिखाई दिया। और सामने अगर आप देखें 15,700 के ऊपर तो पुट साइड में कॉन्ट्रैक्ट्स की एग्जिट हुई है, वही कॉल साइड में कॉल राइटिंग हमें दिखाई दे रही है। तो आज इस वजह से 15,700 का सपोर्ट nifty ने तोड़ दिया और इसके ऊपर स्टेबल भी नहीं हो पाया। तो अभी अगर बात करें इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस की, तो अभी जो पहले सपोर्ट बन रहा था वो अभी रेजिस्टेंस बन चुका है 700 और 750 का जोन। तो देखिए आप एक चीज अगर नोटिस करोगे, फर्स्ट ऑफ ऑल nifty के लिए 900 का लेवल रेजिस्टेंस बन रहा था, इससे नीचे nifty फिसल गया, फिर 800 850 का रेजिस्टेंस था, अभी 700 750 का रेजिस्टेंस है, यानी कि जो रेजिस्टेंस है वो डाउन साइड के लिए शिफ्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये अच्छे संकेत नहीं है। यहाँ से हमें एक मेजर करेक्शन भी देखने को मिल सकता है अगर nifty के अंदर स्ट्रेंथ हमें 500 550 के पास नहीं दिखाई दी तो। तो यहाँ से nifty हमें 15,300 200 के जोन में भी बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। पुट साइड में अगर देखें तो पुट साइड में सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ हमें दिखाई दे रहा है वो दिखाई दे रहा है 15,600 एंड 500 के लेवल के ऊपर। तो देखिए डाउन साइड के लिए 500 और 600 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा nifty 50 के लिए। अगर ये दोनों सपोर्ट ब्रेक होते हैं तो नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है nifty के लिए वो 200 और 300 के पास है। तो nifty के लिए ऑप्शन चेन डेटा हमने देख लिया है। चलते अभी चार्ट के ऊपर nifty के। तो अभी मेरे सामने nifty का one day candlestick pattern chart है। तो देखिए जैसे मैंने आज मेंबर्स के लिए कहा था 700 से नीचे अगर मार्केट स्टेबल होता है तो आपको सेलिंग के लिए जाना है। तो ये सारे लेवल्स आपको भी मिल सकते हैं। अगर आपने अभी तक मेंबरशिप ज्वाइन नहीं की है तो जल्दी से कर लो। मेंबरशिप के अंदर आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मिलते हैं। कल मैंने रिलायंस के ऊपर भी मेंबर्स के लिए कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स दिए थे, टारगेट्स दिए थे। तो स्टॉक रिकमेंडेशंस भी मिलता है आपको, लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म के लिए कौन से स्टॉक लेने हैं इसके बारे में जानकारी मिलती है। nifty bank nifty के लिए एक्स्ट्रा गाइडेंस भी मिलता है। और अगर आप प्लेटिनम मेंबरशिप लेते हो तो मेरा पर्सनल व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट भी मिलता है, जहां पे मैं पर्सनली आपको nifty bank nifty के लिए बाय और सेल के लेवल्स प्रोवाइड करती हूँ। साथ ही एक चार्ट डेली आपको प्रीपेड करके, तो यहाँ पे आपको ये सारे के सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चैनल मेंबरशिप की लिंक आपको मिल जाएगी, उस लिंक के थ्रू आप डायरेक्टली मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। वही सब्सक्राइब बटन के बाजू में आपको एक और आइकॉन दिखेगा ज्वाइन बटन करके, तो वहां से भी आप चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। और अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है तो आप यूट्यूब से मेंबरशिप ज्वाइन नहीं कर सकते, उसके लिए भी मैंने एक सॉल्यूशन निकाला हुआ है। अगर आपको प्लैटिनम मेंबरशिप लेनी है तो डायरेक्टली आप क्यूआर कोड स्कैन करके पैसे भेज सकते हो और मुझे अपना पर्सनल व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट मेल कर दो, मैं आपको मेरे पर्सनल व्हाट्सएप में ऐड कर दूंगी। तो जैसे आपको ठीक लगता है वैसे मेंबरशिप ज्वाइन कर लो। तो अभी देखिए nifty के इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें यहाँ से तो नेक्स्ट सेशन के लिए एक्सपायरी है। तो अगर nifty 15,580 इस लेवल से नीचे फिसल जाता है तो यहाँ से हमें एक इंटेंस सेलिंग प्रेशर nifty के अंदर देखने को मिलेगा जो nifty को 15,510 तक गिरा सकता है। वही अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा 15,640 680 का लेवल। अगर nifty इस जोन के ऊपर स्टेबल हो जाता है तो यहाँ से nifty हमें 15,710 एंड 15,750 के तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं nifty 50 के लिए। तो जो भी लेवल्स बताए हैं अपने चार्ट के ऊपर मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। और अगर आपने मुझे अभी तक टेलीग्राम के ऊपर ज्वाइन नहीं किया है जल्दी से कर लो। टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर मेरे यूट्यूब के बायो में मिल जाएगी, वहां पे चेक कर लो, आप डायरेक्टली वहां से ज्वाइन कर सकते हो। तो अभी nifty के लिए हमने देख लिया है, तो चलते हैं अभी bank nifty के ऊपर। तो bank nifty का one day candlestick pattern chart है मेरे सामने और bank nifty की आज की क्लोजिंग आई है 34,415 के पास। तो देखिए nifty बैंक के अंदर भी मैंने कहा था आपको कि nifty बैंक यहाँ से निगेटिव होने के चांसेस है। 34,000 और 34,500 तक nifty बैंक हमें गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। तो आज nifty बैंक 34,500 से नीचे फिसल चुका है और उसके नीचे जाके अभी क्लोजिंग दी है। तो यहाँ से nifty बैंक के लिए डाउन साइड के लिए ये लेवल खुल जाता है 33,500 का। अगर nifty बैंक यहाँ से और ज़्यादा करेक्शन दिखाता है तो यहाँ से nifty बैंक हमें 33,500 के तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। सो अभी ऑप्शन चेन डेटा अगर देखें nifty बैंक का तो कॉल साइड में सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ है वो 35,000 के ऊपर है। वही सेकंड हाईएस्ट की बात करें, सॉरी कॉल साइड में सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट 36,000 और 35,000 के ऊपर है। और कॉल राइटिंग कहाँ पे हुई है सबसे ज़्यादा, तो देखिए इन लेवल्स के ऊपर हमें सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग जो है वो दिखाई दे रही है। जैसे कि nifty में हमने देखा रेजिस्टेंस डाउन साइड के लिए शिफ्ट होते जा रहे हैं, वही सेम सिचुएशन हमें यहाँ पे nifty बैंक के लिए भी दिखाई दे रही है। तो अभी nifty बैंक के लिए इम्पोर्टेंट रहेगा 35,000 का लेवल पार करना। अगर 35,000 का लेवल पार नहीं होता है एक से दो सेशन में तो गिरावट बढ़ जाएगी, 33,500 तक तो जाएगा ही जाएगा nifty बैंक, लेकिन और ज़्यादा मतलब और 1000 पॉइंट्स वहाँ से भी नीचे गिरने के चांसेस nifty बैंक के फिर बने हुए हैं। तो यहाँ से nifty बैंक के लिए इम्पोर्टेंट रहेगा 34,800 और 35,000 के ऊपर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर स्टेबल होना। वही पुट साइड में देखें तो सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 33,500 के ऊपर है, जैसे कि मैंने अभी आपसे कहा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट यहाँ पे 33,500 का लेवल ही है nifty बैंक के लिए। तो यहाँ तक nifty बैंक हमें करेक्शन दिखा सकता है और यहाँ से चांसेस है फिर बाउंस बैक लेने के। अगर 34,000 के पास नहीं रुकता है तो डेफिनेटली और 1000 पॉइंट्स nifty बैंक गिरेगा ही गिरेगा। तो अभी चलते हैं चार्ट के ऊपर nifty बैंक के सपोर्ट और रेजिस्टेंस देखने के लिए। तो अभी यहाँ से इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें तो देखिए फर्स्ट इम्पोर्टेंट सपोर्ट रहेगा 34,310 का लेवल। ये अगर सपोर्ट ब्रेक होता है तो नेक्स्ट इम्पोर्टेंट सपोर्ट रहेगा 34,150 का लेवल और उसके बाद में 34,050 का लेवल। अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा 34,650 का लेवल। अगर इसको पार कर लिया nifty बैंक ने तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा 34,810 एंड 35,050 का लेवल। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स है nifty बैंक के लिए। तो जो भी लेवल्स बताए हैं अपने चार्ट के ऊपर मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेड करते समय हेल्पफुल होगा। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। तो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूज़फुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.